तो हेलो प्रेंट्स विल्कम बैक टू येस नेफटी आज मैं देने वाला हूँ डो मेजर क्वेशन का एंसर पैला क्वेशन है कि रूकी प्लेयर्स को लेके क्या गेम जीटा जा सकता है और उसके बाद मैं दिखाऊंगा कि टीन ओ फ्रीडम सीरीज खेलने के बाद मुझे कितना पैसा मिला तो ये देखिए मेरा टीम इसमें है एक बैचमेन जो रुकी है लेवल वन का बोलर दोनो रुकी है ऐसे मैं दिखाना चाता हूँ कि मेरे पास लेवल 5 का बोलर एवेलेबल है मैं इसको यूज कर सकता हूँ पर फिलाल के लिए हम नए है गेम में तो रुकी खेल के कैसा पैसा कमाया जा सकता है ये मैं आपको दिखाना चाता हूँ और मैं हर game rookie से ही खेल रहा हूँ ऐसे आप swipe कर सकते हैं फिर से मैंने rookie को ले लिया है team में मेरा team strength है 3 ऐसे ballers को भी swipe कर सकते हैं आप एक baller के साथ भी खेल सकते हैं minimum एक batsman और एक baller आपके पास होना जरूरी है rookie player के साथ freedom series का 3 गेम में खेलने जा रहा हूँ मैं आपको फटा फट दिखा देता हूँ यहाँ पे कि freedom series 2 में दो second match था उसमें मैंने कितना पैसा कमाया तो यहाँ आते हैं leader boards में और आप देख सकते हैं उपर yes nft में मेरा rank और यहाँ 50,000 JT points तो मतलब मैंने 5 डॉलर कमाया यह रहा freedom series का पूरा chart सब matches के chart तो आप देख सकते हैं तो total मैंने कमाये तीनो matches को मिला के 10 डॉलर तो तीन दिन में 10 डॉलर का मतलब होता है Indian rupees में into 77 जो होता है 770 rupees तो 770 rupees 3 match में 3 डीन में मुझे नहीं लगता कि बुरा है तो देखते हैं freedom series का तीसरा match जो independence day के दिन यानी 15 को होता यह match खेल के देखते हैं सब players ने काफी अच्छा perform किया इस match में और मुझे इस match से मिले थे 3 डॉलर इन matches में थोड़ा pits तो tough था पर jump trade ने जो warm up matches खिलाए थे 2 दिन पहले तक वो बहुत काम आये इसमें बहुत experience मिला training करने को मिला बिना सोचे समझे कहां मार सकते हैं बिना point lose किये warm up matches ने बहुत सिखाया तो ऐसे warm up matches खिलाते रहने चाहिए jump trade को मैं तो यही suggest करूँगा वहाँ practice हो तो real essay field में जहाँ पैसा कमाया जा सकता है बहुत काम आता है यह मैं खेल रहा हूँ धीरे धीरे ओपनेंन का एक wicket जा चुका है यह offside में खेलेंगे यह practice practice makes man perfect यह practice की वज़े से ही यह judge करना आया है कौन सा ball कहा मारना है क्योंकि हर match में मुझे ओपनेंन मिले जो काफी close थे मेरे मेरे score के काफी close थे और आप ज़्यादा hit करने जाओगे उपर उपर से तो catch out होने का risk रहता है तो consistently आपको perform करना है हर ball पे run निकालने का try करना है next weekend फिर से paid वाले matches आने वाले है इस match can मैं मैं दिखाने वाला हूँ कि तीनो freedom matches में मैंने कितना कमाया और जो पैसा मैंने कमाया वो मैं jump trade के wallet में लेके आऊंगा वो भी आपको दिखाऊंगा यह बढ़िया 6 over के पहले ball पे थोड़ा आगे निकलने का try कर रहा हूँ है leg glance पे shot hook क्या एक run मिलेंगे यहाँ पे कोई filter मौजूद नहीं बीच में leg side पे और effect तक लेके नहीं जा पाया और कोई बात नहीं यहाँ पे 3 run मिलना चाहिए बिलकुल ओपोनेंट है 22 पे काफी close है ओपोनेंट मैं हूँ 29 पे same shot दुबाड़ा 3 run के लिए तो ऐसे खेला मैंने अपना freedom series का तीसरा match same ball, same side पर इस बार pull shot मिलेगा सिर्फ मुझे एक run यह ball cover drive पे offside पे खेला जा सकता है slow and steady wins the race तो ऐसे slow and steady खेलते खेलते में पहुच गया 34 run पे meta jugler को कराऊंगा मैं ball off spinner meta jugler काफी अच्छा baller साबिट हुआ है last message में opponent के पास meta tricky और even out मैंने यही आपको हमेशा सिखाया है कि नए baller को खेलने से पहले पहला ball judge करना बहुत important है यहाँ चक्मा खाते हुए recovery का पूरा कोशिस team run एक बड़ा stroke लगाना होगा यहाँ पे comeback के लिए फिर भी बहुत बड़िया जा रहा है हर ball पे run निकालने का try कर रहा हूँ और run निकल भी रहे है इसको offside पे खेलने का try करेंगे वापस से team run के लिए ओपनेंट ने यह miss किया ball यह pressure बनाए रखना बहुत जरूरी है last over में इसी से आपके jt points count होते है जितना जादा jt points उतना जादा पैसा मिलेगा आपको leaderboard पे आप उतने ही top पे रहोगे तो consistently ऐसे run लेते हुए मैं पहुँच गया 42 run पे और मैं यहाँ जीत गया यहाँ एक चीज मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि jt points कैसे मिलता है यह मैं आपको दिखाऊंगा ऐसे scout boxes मिलते हैं जिसमें मिलता है cards जो help करता है आपको player के upgrade में और यही चीज दिखाने का मैं try कर रहा हूँ कि leaderboard पे points कैसे मिलते हैं तो देखिया win पे मिला मुझे 50 points हर 4 पे मिलता है 6 jt points हर 6 पे मिलता है 10 jt points wicket taken पे मिलता है 7 jt points तो आपके jt points आपको जितना मिलता है वो आपके performance के उपर base करता है आप game को lose भी कर रहे हैं फिर भी आप अगर 6 hit करते हो 4 hit करते हो ज़्यादा से ज़्यादा wicket लेते हो तो आपको ज़्यादा jt points मिलेंगे तो इस match का मेरा total रहा 125 jt points तो अभी फटावद खोलते हैं अपने jump trade का account मेरे laptop में आप देख सकते हैं उपर ये मेरा profile है गर्जेंट link के wallet पे आता हूँ मैं यहाँ ऐसे available fund jet 20 dollar last time मैंने 30 dollar निकाल लिया था वो आपने पहले वीडियो में देखा होगा तो 80,000 jt points मेरे jt account में जमा है और rewards कौनचे टोर्णामेट में कितना मिला है आप देख सकते हैं 30,000, 50,000 मतलब 5 dollar, 10 dollar ये 20,000 jt points जो 2 dollar मिला था मैंने निकाल लिया था ये रहा तो यहाँ से मैंने ट्रांसफर कर दिया था आपने available funds की तरफ ये 5,000 sorry 50,000 jt points जो 5 dollar होते हैं वो अभी यहाँ पे है और आज का मतलब 30,000 jt points जो बनता है 3 dollar तो अभी मेरे पास है jt points balance 80,000 जो होते है 8 dollar आप कर लिजे calculation 8 into 77 गेम पे रखने से अच्छा मैं अपने jt points को convert करके आपने गर्जन वालेट पे लेके आ जाता हूँ यसे यहाँ पे आपको लिखना है withdraw पे जाके 80,000 यहाँ दिखा रहा है कि 8 dollar आपको मिलेगा मैंने click किया और convert it successfully तो यह हो गया 28 dollar available funds तो देखे कितना easy है तो आप भी आएए मेरे साथ जूरिए पैसा कमाईए कोई भी doubt होगा तो मेरे चैनल पे comment करना मैं उसका answer जल्दी से जल्दी देने का try करूँगा तो thank you दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलना बाई बाई